नमस्कार, कंपटीशन Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और इस कोर्स में मैं डील करने वाला हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन में। मैं आपको बता दूं, इस एफटीआर वीडियो में यह छत्तीसगढ़ की लोक कला संस्कृति का पांचवा भाग है और इसमें से प्रश्न मैंने लिए हैं छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध व्यक्तित्व, पद्म पुरस्कार, मेले, लोक व्यंजन, साहित्य तथा कुछ अन्य विविध भागों में से। तो आइए शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले बता दूं कि हम कंपटीशन Community में वीकली या साप्ताहिक टेस्ट का आयोजन कर रहे हैं, जिसे कि आप प्रति रविवार 11 बजे जाकर हमारे वेबसाइट पर दे सकते हैं। लेकिन इस टेस्ट को देने से पहले आप सभी को क्या करना है, तो शुक्रवार की रात तक आप सभी को कर लेना है रजिस्टर, और रजिस्टर करने के बाद ही आप इस टेस्ट को संडे को दे पाएंगे। तो ये हो गया अनाउंसमेंट। अब आ जाते हैं प्रश्नों पे। तो देखिए, सबसे प्रथम प्रश्न है, गुरतुर किससे संबंधित है? तो मैं आपको बता दूं, यह जो गुरतुर है यह असल में है एक संग्रह। अब भाई संग्रह है तो किस चीज का संग्रह है? तो ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ी गीतों का संग्रह है, जिसकी रचना किसने की है? तो ध्यान रखना, जिसकी रचना की है पी आर उरांव जी ने। किसने की है रचना? तो पी आर उरांव जी ने। और इनके बारे में एक फैक्ट और याद रख लो जो कि प्री में काम में आएगा, वह यह है कि इन्होंने रायपुर में रायपुर लोक कला मंच की स्थापना की। किसकी स्थापना की? तो रायपुर लोक कला मंच की स्थापना की। तो ध्यान रखना, गुरतुर क्या है? तो संग्रह है। किसका है? तो छत्तीसगढ़ी गीतों का। किसने रचना की? तो पी आर उरांव जी ने रचना की। और इनके बारे में एक मिसलिनियस फैक्ट कि रायपुर लोक कला मंच की इन्होंने स्थापना की, कहां पर की? तो ध्यान रखना, रायपुर में की। तो यह था हमारा प्रथम प्रश्न, जिसका आंसर क्या है? तो आंसर है पी आर उरांव, जो कि ऑप्शन बी में दिया है, इसलिए ऑप्शन बी जो है यह प्रथम प्रश्न का होगा सही उत्तर। अब आ जाते हैं हम दूसरे प्रश्न पे। तो दूसरा प्रश्न है, राजा चक्रधर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, वे प्रसिद्ध कथक नर्तक थे। दूसरा कथन, उन्होंने ताल तोय निधि की रचना की। और तीसरा है, उन्हें संगीत सम्राट की उपाधि से सम्मानित किया गया था। तो ध्यान रखिए, राजा चक्रधर के बारे में मैं आपको बता दूं कि यह तो थे राजा, नाम से ही पता चल रहा है किस रियासत के, तो छत्तीसगढ़ के रायगढ़ रियासत के ये राजा थे।
इनके बारे में जानिए कि यह प्रसिद्ध कथक नर्तक तो थे ही, साथ में बहुत अच्छे तबला वादक भी थे। क्या थे? तबला वादक। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में इन्हें संगीत सम्राट की उपाधि से नवाजा गया। किसने नवाजा? तो ध्यान रखना, उस समय भारत के वाइसरॉय कौन थे? तो थे लॉर्ड लिनलिथगो। और ये जो लॉर्ड लिनलिथगो थे, इन्होंने क्या किया? वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में राजा चक्रधर को नवाजा किस सम्मान से? तो संगीत सम्राट। इसके बाद अगर इनकी रचनाओं की बात करें तो दो रचनाएं जो हैं वह बहुत इंपॉर्टेंट। पहली है नर्तन सर्वस्व। अब यह जो रचना है नर्तन सर्वस्व, इसमें इन्होंने कथक नृत्य विधा के बारे में डिटेल में समझाया है। और दूसरी बहुत महत्वपूर्ण रचना है वह है ताल तोय निधि। क्या है? ताल तोय निधि। अब नाम से ही समझ जाइए, इस रचना में इन्होंने विभिन्न तालों और विभिन्न चक्रों को बहुत डिटेल में समझाया है। इतना डिटेल में समझाया है कि इस संपूर्ण रचना के वजन की बात करें तो है बत्तीस किलो की। कितना वजन है इस रचना का? तो बत्तीस किलो वजन है इस रचना का। अब आ जाते हैं प्रश्न पे। तो पहला स्टेटमेंट क्या था? प्रसिद्ध कथक नर्तक थे, तो हम देख चुके हैं कि ये प्रसिद्ध कथक नर्तक थे, तो यह स्टेटमेंट सही हो गया। दूसरा, उन्होंने ताल तोय निधि की रचना की, तो बिल्कुल की भाई ताल तोय निधि की रचना, यह भी हम देख चुके हैं, तो सेकंड स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही। तीसरे स्टेटमेंट में क्या था? संगीत सम्राट की उपाधि से सम्मानित किया गया, तो यह भी देख चुके हैं, उन्नीस सौ उनचालीस में इन्हें संगीत सम्राट की उपाधि जो है उससे सम्मानित किया गया था। तो तीसरा स्टेटमेंट या तीसरा कथन भी सही। तो हमें क्या करना है? सही कथनों का चुनाव करना है। तो कथन एक भी सही है, दो भी सही है, तीन भी सही है, मतलब उपरोक्त जितने कथन हैं वह सभी सही हैं। अब ऐसा कोई ऑप्शन देखो जिसमें लिखा हो उपरोक्त सभी, तो ऑप्शन सी में दिया है उपरोक्त सभी, और इस प्रकार ऑप्शन सी जो है वह सही उत्तर होगा सेकंड क्वेश्चन का या प्रश्न क्रमांक दो का। तो यह हो गया सेकंड क्वेश्चन। अब आ जाते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। नया थिएटर किनके द्वारा स्थापित किया गया था? तो हबीब तनवीर जी के बारे में मैं आपको बता दूं, वर्ष था पहले उन्नीस सौ चौवन और इस वर्ष में इन्होंने स्थापना की हिंदुस्तान थिएटर की, तथा वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने स्थापना की किसकी? तो नया थिएटर की। कहां की? तो ध्यान रखना रायपुर में की नया थिएटर की स्थापना। अब इस थिएटर के माध्यम से कुछ इंपॉर्टेंट नाटकों का मंचन किया गया। पहला, मिट्टी की गाड़ी, दूसरा चरण दास चोर, तीसरा मोर नाव दमाद मोर गांव के नाम ससुराल। तो किन किन इंपॉर्टेंट नाटकों का इसमें से मंचन किया गया नया थिएटर पे से? तो ध्यान रखना, पहली है मिट्टी की गाड़ी, दूसरा चरणदास चोर और तीसरा मोर नाव दमाद मोर गांव के नाम ससुरार। साथ ही ध्यान रखना, वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में हबीब तनवीर जी को क्या दिया गया? तो पद्मश्री। और वर्ष दो हज़ार दो में इन्हें मिला है क्या? तो पद्म भूषण। तो हमने क्या देखा हबीब तनवीर जी के बारे में कि उन्नीस सौ चौवन में इन्होंने स्थापना की किसकी? हिंदुस्तान थिएटर की। उन्नीस सौ उनसठ में नया थिएटर की स्थापना की रायपुर में। इस नया थिएटर के माध्यम से मंचन किया गया मिट्टी की गाड़ी, चरणदास चोर का तथा मोर नाव दमाद मोर गांव के नाम ससुरार जैसे नाटकों का। इसके बाद हमने देखा उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें अलंकृत किया गया पद्मश्री से और दो हज़ार दो में इन्हें अलंकृत किया गया है पद्म भूषण से। तो यह जो नया थिएटर है इसकी स्थापना किसने की? तो हमने देख लिया है हबीब तनवीर जी ने की, और हबीब तनवीर जी हैं उन्हें ऑप्शन ए में रखा गया है, इसलिए इस तीसरे प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो होगा ऑप्शन ए हबीब तनवीर। तो यह हो गया तीसरा प्रश्न।
अब हम आ जाते हैं चौथे प्रश्न पे। तो निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ से पद्मश्री सम्मान के प्राप्तकर्ता नहीं है? पहले हैं महादेव प्रसाद पांडे जी, फिर हैं ए टी दाबके जी, फिर हैं मदन चौहान जी, उसके बाद हैं सत्यदेव दुबे जी। तो ध्यान रखना, महादेव प्रसाद पांडे जी को वर्ष 2007 में अलंकृत किया गया पद्मश्री से। किस क्षेत्र में? तो साहित्य के क्षेत्र में। उसके बाद ध्यान रखना, वर्ष था 2004 जब छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध शिशु रोग विशेषज्ञ श्री ए टी दाबके जी को अलंकृत किया गया किससे? तो पद्मश्री सम्मान से। लोक कला के लिए वर्ष 2020 में मदन चौहान जी को दिया गया पद्मश्री। जबकि सत्यदेव दुबे जी के बारे में ध्यान रखना कि वर्ष 2011 में प्रसिद्ध रंगकर्मी श्री सत्यदेव दुबे जी को दिया गया था क्या? तो पद्म भूषण और न कि पद्मश्री। तो प्रश्न को अगर फिर से पढ़ लें तो दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ से पद्मश्री सम्मान के प्राप्तकर्ता नहीं है? तो ध्यान रखना, नहीं में देखा है हमने सत्यदेव दुबे जी, मतलब चार। तो हमें कोई ऐसा ऑप्शन ढूंढ लेना है जो कि कहे केवल चार। अब ऐसा ऑप्शन कहाँ है? तो देखिए ऑप्शन बी में लिखा है केवल चार, और इस प्रकार ऑप्शन बी जो है यह सही ऑप्शन होने वाला है इस चौथे प्रश्न का। चलिए अब हमारा पांचवा प्रश्न, मधुकर खेर पुरस्कार निम्नलिखित से संबंधित है। तो पहले है खेल, उसके बाद है कृषि, उसके बाद है हिंदी पत्रकारिता और उसके बाद है अंग्रेजी पत्रकारिता। अब मैं आपको बता दूं, राज्य अलंकरण में खेल से संबंधित है गुंडाधुर सम्मान, कृषि से संबंधित है डॉक्टर खूब चंद बघेल सम्मान, हिंदी पत्रकारिता से संबंधित है चंदू लाल चंद्राकर स्मृति सम्मान। और अंग्रेजी पत्रकारिता से संबंधित है मधुकर खेर सम्मान। अब समझिए, यह जो गुंडाधुर सम्मान है इसे देते हैं कौन? तो ध्यान रखना, यह दिया जाता है खेल एवं युवा कल्याण विभाग के द्वारा। और वर्ष 2020 में किसे दिया गया है? तो श्री आकर्षी कश्यप को। किसके लिए? तो बैडमिंटन के लिए। डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान जो है यह दिया जाता है राज्य के कृषि विभाग के द्वारा। 2020 में किसे मिला है? तो ध्यान रखें अनेश्वर वर्मा जी को। हिंदी पत्रकारिता के लिए चंदूलाल चंद्राकर स्मृति सम्मान जो है इसमें दो कैटेगरी है, एक तो है प्रिंट मीडिया के लिए और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए। तो ध्यान रखें, प्रिंट मीडिया के लिए मिला है श्री ब्रह्मवीर सिंह जी को, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए किन्हें मिला है? तो श्रीमती ममता लांजेवार जी को। आपको बता दूं, वर्ष 2020 में यह मधुकर खेर सम्मान जो है इसकी घोषणा नहीं की गई। पिछली बार यह किनको मिला था? तो मिला था रश्मि मिश्रा जी को। ठीक है, तो हमने क्या देखा, मधुकर खेर सम्मान जो है यह किससे संबंधित है? तो अंग्रेजी पत्रकारिता से संबंधित है यह मधुकर खेर सम्मान, और अंग्रेजी पत्रकारिता ऑप्शन डी में दिया गया है, इसलिए ऑप्शन डी जो है वह सही उत्तर है इस पांचवें प्रश्न का। अब है छठवां प्रश्न। छठवें प्रश्न में क्या दिया है? तो निम्न में से कौन सा लोक व्यंजन छत्तीसगढ़ के हरेली त्योहार से संबंधित है? तो समझिए, छत्तीसगढ़ में यूं तो बहुत से त्योहार हैं जिनका संबंध कृषि कार्यों से है, लेकिन दो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है हरेली और दूसरा है क्या? तो ध्यान रखना पोला। हरेली जो है इसे कब मनाया जाता है? तो श्रावण मास की अमावस्या के दिन हरेली मनाते हैं, और भादो मास के अमावस्या में मनाया जाता है इस पोला को। हरेली के दिन क्या किया जाता है? तो ध्यान रखें, कृषि उपकरणों की पूजा होती है और पोला में होती है बैलों की पूजा। अब बैलों की पूजा तो बैलों की तो होती ही होती है और घर में मिट्टी के बैल बनाकर उन्हें भी पूजा जाता है। एक और चीज बता दूं आपको, हरेली के दिन भोग के लिए बनता है बोबरा। बोबरा क्या होता है? तो ध्यान रखना, मीठा चीला या गुड़हा चीला को बोबरा बोलते हैं। और बनता है गुलगुला, तो जो मीठा भजिया बनता है उसे कहते हैं गुलगुला। पोला में तो आप जानते ही हो, पोला का संबंध किससे है? तो खुरमी और ठेठरी से। एक और चीज बता दूं, तीजा का ठेठरी से अधिक संबंध है और पोला का किससे? तो पोला का संबंध खुरमी से अधिक होता है। लेकिन क्योंकि यह त्योहार बिल्कुल नजदीक होते हैं इसलिए घर में हमेशा ठेठरी खुरमी एक साथ बनता है और हम समझते हैं ठेठरी खुरमी का संबंध पोला और तीजा दोनों से है, तो आप बिल्कुल गलत नहीं समझ रहे हैं, दोनों से ही संबंध है, लेकिन पोला का खुरमी से अधिक है। अब बनते कैसे हैं? तो ठेठरी आप जानते हो भाई किससे बनता है, तो बेसन से बनता है। खुरमी किससे बनता है? तो गेहूं के आटे से। ठीक है, अब आ जाते हैं प्रश्न में दिए हुए ऑप्शंस पे। तो पहला है पपची और लाड़ू। पपची क्या होती है? तो इसे भी बनाया जाता है गेहूं के आटे से और उसे इसके बाद दो प्रकार से मीठा बनाया जाता है, एक तो गुड़ से और दूसरा शक्कर से। तो गुड़ की चाशनी बनाकर उसमें डुबा देते हैं या शक्कर की चाशनी बनाकर उसमें डुबा देते हैं। लेकिन आप जानते हैं पपची और लाड़ू, लाड़ू मतलब लड्डू, दोनों को बनाने का कोई ऐसा स्पेसिफिक ओकेशन नहीं होता, इसे हमारे छत्तीसगढ़ अंचल में कभी भी बना लिया जाता है। ठेठरी और खुरमी तो मैं बता चुका हूं, इसका संबंध जो है वह तीजा पोरा से है। बरा और तस्मई, तो तस्मई जो है इसे किसे कहते हैं? तो खीर को कहते हैं तस्मई। तो खीर और बरा बनाने का भी कोई स्पेसिफिक ओकेशन नहीं होता, इसे कभी भी बनाया जा सकता है। बोबरा और गुलगुला, तो मैंने बताया स्पेसिफिकली कि हरेली में बोबरा और गुलगुला जो है उसे बनाया जाता है। तो प्रश्न जो छह है इसका सही उत्तर क्या होगा? तो ऑप्शन ए बोबरा और गुलगुला। तो यह हो गया हमारा छठवां प्रश्न। अब आ जाते हैं अपने सातवें प्रश्न पे। तो छत्तीसगढ़ के किस लोक आभूषण को कलाई में पहना जाता है? तो साटी तो आप जान लो कि किसे कहते हैं, तो कहते हैं पायल को। अब पायल कहाँ पहनेंगे? तो पायल को तो कलाई में नहीं पहन सकते, पायल को पहनते हैं कहाँ? तो पहन लेते हैं पैर में। फिर है देवराही।
तो देवराही एक प्रकार की होती है अंगूठी। तो अंगूठी को कहां पहनते हैं? तो उंगली में पहनते हैं। नागमोरी, तो नागमोरी किससे बना होता है? तो जनरली बना होता है सिल्वर से। सिल्वर मतलब चांदी से। कहां पहनते हैं? तो इसे पहनते हैं बाह में। और ऐंठी, तो ध्यान रखना ऐंठी भी बनता सिल्वर से ही है, और इसे कहां पहना जाता है? तो इसे भी कलाई में पहना जाता है। तो इस प्रश्न सात का सही आंसर है ऐंठी, जो कि दिया हुआ है ऑप्शन बी में। तो ऑप्शन बी जो है वह सेवेंथ क्वेश्चन का सही ऑप्शन है। तो सेवेंथ क्वेश्चन का ऑप्शन क्या हुआ? तो हुआ ऑप्शन बी। इसके बाद आ जाते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आठवां, निम्नलिखित में से किसने शिव महापुराण का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किया है? तो ध्यान रखें डॉक्टर गीता शर्मा को। तो इन्होंने क्या किया? तो इन्होंने शिव महापुराण का अनुवाद किया। किसमें किया? तो छत्तीसगढ़ी भाषा में किया। इस पुस्तक का प्रकाशन कौन करने वाला है? तो ध्यान रखना हमारा राजभाषा आयोग। एक चीज और बता दूं, इस पुस्तक को इंक्लूड किया गया है golden book of world records में। क्यों किया गया? तो इस पुस्तक में चौबीस हजार श्लोकों को स्थानीय भाषा में, मतलब छत्तीसगढ़ी भाषा में ट्रांसलेट करने के लिए golden book of world records में शामिल किया गया है। तो हमने क्या देखा, डॉक्टर गीता शर्मा ने शिव महापुराण जो है इसका ट्रांसलेशन किया किसमें? छत्तीसगढ़ी भाषा में। ट्रांसलेशन कितने श्लोकों का किया है? चौबीस हजार श्लोकों का किया है। इसीलिए इस पुस्तक को किसमें रखा गया? Golden book of world records में इस पुस्तक को जगह मिली। और इसका प्रकाशन कौन कर रहा है? तो ध्यान रखें राजभाषा आयोग के द्वारा इसका प्रकाशन होगा। अब बात करें सरला शर्मा जी की, तो ध्यान रखना इन्हें छत्तीसगढ़ की पहली महिला उपन्यासकार कहा जाता है। तो वर्ष था दो हज़ार छह जब इन्होंने रचना की थी माटी के मितान की।
अच्छा, अगर बात करें डॉक्टर निरुपमा शर्मा की, तो ध्यान रखना इनका संबंध किस रचना से है, तो है पतरेंगी से। किससे संबंध है? पतरेंगी से। और डॉक्टर सत्यभामा आडिल जी ने दो बहुत फेमस काव्यों की रचना की, जो कि हैं गोठ और ठीहा। तो गोठ और ठीहा। तो सरला शर्मा जी छत्तीसगढ़ की पहली महिला उपन्यासकार 2006 में रचना की माटी के मितान की। पतरेंगी किनकी रचना? तो डॉक्टर निरुपमा शर्मा की। गोठ और ठीहा किसकी रचना? तो डॉक्टर सत्यभामा आडिल की। और हमने देखा शिव महापुराण का ट्रांसलेशन या अनुवाद छत्तीसगढ़ी भाषा में किसने किया? तो किया डॉक्टर गीता शर्मा जी ने। तो इस आठवें प्रश्न का उत्तर होगा option D doctor Geeta Sharma. तो यह हो गया हमारा आठवां प्रश्न। अब आ जाते हैं नौवें प्रश्न पे। निम्नलिखित महोत्सव और स्थानों में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? तो बिल्कुल देखना, प्रश्न पूछा है सुमेलित नहीं है। तो देखिए ताता पानी, तो आप सभी को पता है ताता पानी कहाँ है, तो छत्तीसगढ़ का जो सरगुजा संभाग है उसमें एक जिला है, नाम है क्या? बलरामपुर। तो इसी बलरामपुर में होता है ताता पानी महोत्सव। बिलासा महोत्सव बहुत फेमस है, सभी जानते हैं कहाँ होता है, तो बिलासपुर में होता है। उसके बाद है गड़िया महोत्सव, तो ध्यान रखना यह जो गड़िया महोत्सव है कहाँ होता है, तो कांकेर में होता है। कब होता है, तो यह भी ध्यान रखना कुंवार नवरात्रि के अवसर पर इसका आयोजन होता है। कहाँ? कांकेर में। और भोरमदेव महोत्सव ये सभी को पता है कि यह कवर्धा में ही होता है। तो हमें क्या बताना था, कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है, तो मैंने बताया गड़िया जो है वह कांकेर से सुमेलित होगा और न कि रायपुर से। तो ऑप्शन सी जो है वह सुमेलित नहीं है और इसीलिए ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन नाइन का या प्रश्न क्रमांक नौ का होने वाला है सही उत्तर। और इसी प्रकार हम आ जाते हैं आज के अपने आखिरी प्रश्न पे। तो रामाराम मेला जो है वह संबंधित है, तो मैं आपको बता दूं इस मेले का आयोजन कहाँ होता है, तो छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले में इस मेले का आयोजन होता है। और यह भी बता दूं कि इसका आयोजन कब होता है, तो नवाखाई या नवाखानी जो त्योहार है उसी के उपलक्ष्य में इस सुकमा जिले में रामाराम मेले का होता है आयोजन।
तो हमें क्या देखना है? हमें देखना है यहां पर आयोजन का समय। तो नवाखाई या नवाखानी जो है वह दिया है ऑप्शन ए में, इसलिए इस दसवें प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो होगा ऑप्शन ए नवाखानी। मतलब नवाखानी के अवसर में छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले में रामाराम मेले का आयोजन किया जाता है। तो यह हुए छत्तीसगढ़ की लोक कला संस्कृति के पांचवें भाग में से दस बहुत इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल प्रश्न। हमारी मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में, जिसमें कि हम देखने वाले हैं क्या, तो हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ में प्रशासन के संदर्भ में। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।